हाय फ्रेंड्स, आज बहुत सारे लोग एक नया business करना चाहते हैं, उनके पास पैसा भी है, इन्वेस्टमेंट के लिए भी तैयार है, लेकिन ये समझ नहीं आ रहा है कि नए business का सिलेक्शन कैसे किया जाए। तो आज इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं। अगर आप एक नया business करना चाहते हैं तो कौन-कौन सी महत्वपूर्ण बात हैं जो आपको उस business में ज़रूर देखनी चाहिए। Number one, how much investment is required. अगर आप वो business करते हैं तो उसके लिए कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा, ये आपको देखना है कि आप किस लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट के business को सर्च कर रहे हैं। तो सबसे पहले ये देखो कि उसमें कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा। Number two, how much area required, उस business को करने के लिए कितना एरिया रिक्वायर्ड है, फाइन। उसके बाद मंथली ऑपरेटिंग कॉस्ट, उस business को अगर आप करते हैं तो उसकी मंथली ऑपरेटिंग कॉस्ट क्या होगी, और मंथली ऑपरेटिंग कॉस्ट का मतलब क्या है, उसके मंथली खर्चे कितने होंगे, जैसे रेंट है, इलेक्ट्रिसिटी है, स्टाफ सैलरी है, मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव की सैलरी है, जो भी मिला के ओवरऑल फिक्स एंड वेरिएबल खर्चे हैं वो टोटल कितने होने वाले हैं। उसके अलावा इन्वेस्टमेंट इन स्टॉक, आज बहुत सारे बिजनेसेस में अगर आप वो काम करते हैं तो आपको बहुत सारा मटेरियल स्टॉक करना पड़ता है, तो आपको ये भी देखना है कि उसमें टोटल स्टॉक में कितना इन्वेस्टमेंट आने वाला है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है, मार्केट पेमेंट शेड्यूल। उस business को लेकर मार्केट का पेमेंट शेड्यूल क्या है। बहुत सारे बिजनेसेस में क्रेडिट होता है, one month credit, fifteen days credit, seven days credit, और कई business में तो थ्री मंथ तक का भी क्रेडिट होता है। तो आपको ये भी देखना है कि मार्केट का पेमेंट शेड्यूल क्या है, आपका जो बायर है वो आपको पेमेंट कब कब करने वाला है। इसके अलावा रेशियो ऑफ प्रॉफिट कितना है, अगर आप वो business कर रहे हैं तो उसमें दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है कि एक रेशियो ऑफ प्रॉफिट कितना है और उस प्रोडक्ट का वॉल्यूम वैल्यू कितनी है, मतलब उस प्रोडक्ट का जो प्राइस टैग है ना, प्राइस टिकट है, किस रेंज में आता है, ये भी आपको देखना है। इसके अलावा इन्वेस्टमेंट इन सेल परचेज, अगर आप उस प्रोडक्ट की सेल परचेज करते हैं, खरीदते हैं और आगे उसको बेचते हैं, तो उसमें कितना इन्वेस्टमेंट और लगने वाला है अदर देन स्टॉक। इसको मैं एक एग्जाम्पल के रूप में बताता हूँ। मान लीजिए आपको एक ऐसा business कर रहे हैं जहां पर आपके क्लाइंट ने आपको ऑर्डर प्लेस किया है, लेकिन ऑर्डर प्लेस करने के लिए उसने साइनिंग अमाउंट दिया है। साइनिंग अमाउंट तो उस व्यक्ति ने दे दिया, दस लाख का ऑर्डर आपको प्लेस किया और एक लाख रुपए आपको साइनिंग अमाउंट दे दिया, लेकिन आपको मटेरियल परचेज करना पड़ेगा। तो मटेरियल परचेज करने के लिए आपको फिर पैसा इन्वेस्ट करना पड़ेगा, इसीलिए कहते हैं इन्वेस्टमेंट इन सेल परचेज कितना लगने वाला है, क्योंकि सारा का सारा मटेरियल आपके पास स्टॉक में नहीं होगा, बहुत सारे काम आप सैंपल बेसिस पर भी करेंगे। इसके अलावा फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी कितनी है, भविष्य में उस व्यापार की आगे बढ़ने की कितनी संभावनाएं हैं और उस business में लेवल ऑफ कॉम्पिटिशन कितना है। कई बार आपने देखा होगा कि बहुत सारे business में ग्रोथ पॉसिबिलिटी ना ऑलरेडी बहुत डिक्लाइन पर आ चुकी हैं, उसमें भविष्य में आगे बढ़ने की संभावना ही नहीं है, रेशियो ऑफ प्रॉफिट का मार्जिन बढ़ने की संभावना नहीं है, और साथ में कंपटीशन इतना ज़्यादा है कि आप उस business में सर्वाइव ही नहीं कर पा रहे हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं जो आपको किसी भी business के सिलेक्शन करते समय आपको ज़रूर चेक करने हैं। आज मैं बात करूंगा एक ऐसे business के बारे में जो आपको इन सभी समस्याओं का समाधान आपको देगा, और यदि आप वो business करते हैं तो आप बहुत कम पूंजी में बिना बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट के हाईली प्रॉफिटेबल business आसानी से कर सकते हैं। तो वो business क्या है? वो business है स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन का business. हमारी कंपनी का ब्रांड है मेटास लाइफस्टाइल। मेटास लाइफस्टाइल आज india का लीडिंग ब्रांड है, जिसमें हम स्टेनलेस स्टील Modular kitchen, bathroom vanities, wardrobe, steel interior, steel fall ceiling, steel elevation, steel से संबंधित इंटीरियर एंड एक्सटीरियर का बहुत सारा काम करते हैं। अब लोग स्टील के प्रोडक्ट के प्रति आकर्षित क्यों होते हैं? नंबर वन, टर्माइट केवल वुड में लगती है, इसका मतलब ये hundred percent termite proof product है। उसके अलावा रस्ट प्रूफ, कहते हैं ना कि लोहे में जंग लग जाती है, लेकिन स्टेनलेस स्टील का मतलब ये स्टेनलेस, उसमें किसी तरह का रस्ट लगने की संभावना नहीं है। फायर प्रूफ, अब वुड नहीं है तो उसमें फायर भी नहीं लगेगा, मेटल कभी एकदम से जलता नहीं है। इसके अलावा मेंटेनेंस फ्री, आज आप देखिए आपके घर के जितने भी बर्तन हैं वो सारे स्टेनलेस स्टील के क्यों हैं? क्योंकि आपको उनको मेंटेन करने पर कोई बहुत बड़ी कॉस्ट खर्च नहीं करनी है। इसका मतलब ये हंड्रेड परसेंट मेंटेनेंस फ्री है। इसके अलावा इको फ्रेंडली है। आप अगर वुड के प्रोडक्ट्स लगाते हैं तो उनको बनाने के लिए बहुत सारे पेड़ों को काटा जाता है, लेकिन स्टील के प्रोडक्ट्स के लिए पेड़ों की कटाई नहीं होती है, तो आप इको फ्रेंडली प्रोडक्ट का इस्तेमाल कर रहे होते हैं और प्रीमियम क्वालिटी प्रोडक्ट्स होते हैं। साथ ही साथ large number of options designs की, कलर्स की, पैटर्न की, इंटीरियर के हिसाब से हमारे पास में होती है। तो आप स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन का business कर सकते हैं। आइए समझते हैं इसी business के बारे में। अगर आप स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन का business करते हैं तो किस किस तरह से आप इस business को आसानी से कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात, जब हम स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन के business के बारे में बात करते हैं तो यहाँ हमारे दो पैटर्न हैं, number one dealership and number two franchisee. Dealership या फ्रेंचाइजी। सबसे पहली बात, अगर आप डीलरशिप करते हैं, how much investment is required. अगर आप डीलरशिप शोरूम बनाते हैं तो 12 से 15 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट लगता है। अगर आप फ्रेंचाइजी शोरूम बनाते हैं तो आपका इन्वेस्टमेंट आता है 35 से 40 लाख रुपए। Fine. How much area is required. अगर हम डीलरशिप शोरूम करते हैं, जगह चाहिए 300 से 500 स्क्वायर फीट, और अगर हम फ्रेंचाइजी करते हैं तो एरिया चाहिए मिनिमम 1500 से 1800 स्क्वायर फीट। जबकि आज के समय पर हमारे शोरूम जो हैं वो 1800 के अलावा 2000, 2500, 3000, 4500, 5000 स्क्वायर फीट तक बने हुए हैं। ऑपरेटिंग कॉस्ट, हर शोरूम की एक ऑपरेटिंग कॉस्ट होती है, रेंट है, इलेक्ट्रिसिटी है, स्टाफ सैलरी है, लगभग चालीस पचास हज़ार रुपये से लेकर साठ सत्तर हज़ार रुपये तक मंथली ऑपरेटिंग कॉस्ट होती है एक डीलरशिप शोरूम की। और अगर यही बात हम फ्रेंचाइजी शोरूम की करते हैं तो यहाँ पर हमारी कॉस्ट जो आती है ऑपरेटिंग, वो लगभग एक लाख से लेके डेढ़ पौने दो लाख रुपए तक आती है। फाइन। इसके अलावा इन्वेस्टमेंट इन स्टॉक, ये समझना बहुत ज़रूरी है। मॉड्यूलर किचन के business में आपका स्टॉक पर कोई इन्वेस्टमेंट नहीं होता। क्यों? क्योंकि hundred percent make to order concept है। कंज्यूमर हमारे यहाँ आता है, प्रोडक्ट देखता है, प्रोडक्ट को समझता है, उसके उसके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग डिज़ाइन बनाई जाती है और उस डिज़ाइन के अकॉर्डिंग मटेरियल का प्रोडक्शन किया जाता है। इसका मतलब zero stock is required. Stainless steel modular kitchen के business में हमारे फ्रेंचाइजी या डीलर को कोई भी स्टॉक की रिक्वायरमेंट नहीं होती। जब स्टॉक की रिक्वायरमेंट नहीं होती तो इसका मतलब कोई भी इन्वेस्टमेंट, डेड इन्वेस्टमेंट नहीं लगने वाला होता। दूसरी जो इंपॉर्टेंट बात है, जब हम स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन का करते हैं payment schedule, market payment schedule क्या होता है? क्योंकि हमारा business मेक टू ऑर्डर वाला business है, तो वहां पर जो पेमेंट हमें कंज्यूमर से मिलती है वो मिलती है fifty percent on order and 50% before dispatch. इसका मतलब हमें 100% पेमेंट एडवांस मिलती है। 100% पेमेंट एडवांस होने की वजह से कभी भी हमारा business केवल पेपर मनी नहीं कमाता कि पेपर में देखें तो इतना प्रॉफिट कमाया है लेकिन पैसा बहुत सारा हमारा डूब जाता है। हमारे वाले केस में 100% एडवांस पेमेंट पर काम होता है। और रेशियो ऑफ प्रॉफिट, अगर मैं डीलरशिप की बात करूं तो रेशियो ऑफ प्रॉफिट 45% और अगर फ्रेंचाइजी की बात करूं तो रेशियो ऑफ प्रॉफिट 50%, क्योंकि इसके ऑपरेटिंग कॉस्ट भी थोड़ी डिफरेंट है और बड़ा शोरूम बना हुआ है, बड़े क्लाइंट्स के साथ डील करते हैं, बड़ा एक्सपोजर इनके पास है। इन्वेस्टमेंट इन सेल परचेज, ये भी एक इंपॉर्टेंट कंसर्न है। अगर आपके कंज्यूमर ने आपको ऑर्डर प्लेस किया है तो वो 50% ऑफ ऑर्डर वैल्यू आपको देने वाला है। आपको भी जब कंपनी में ऑर्डर प्लेस करना है तो आपको भी आपके प्राइस का 50% देना है। मैं इसको एग्जाम्पल के रूप में बताता हूं। मान लीजिए आपके कंज्यूमर ने आपको 5 लाख रुपए के किचन का ऑर्डर दिया, फाइन, और आपका जो इसमें मार्जिन है एग्जाम्पल के रूप में वो 40% है, तो 2 लाख रुपए आपका इसमें प्रॉफिट हुआ और आपकी कॉस्ट कितनी हुई, वो हो गई 3 लाख रुपए। मतलब 5 लाख रुपए के किचन में 2 लाख रुपए आपका प्रॉफिट है और 3 लाख रुपए आपकी कॉस्ट है। अब पेमेंट कैसे होगी? कंज्यूमर आपको पे करेगा 2,50,000 रुपए ऑन ऑर्डर और 2,50,000 रुपए बिफोर डिस्पैच। आपको यही का ऑर्डर सेम कंपनी को प्लेस करना है पर कॉस्ट के हिसाब से। आपने 1,50,000 रुपए एडवांस दिया कंपनी को कि भाई प्रोडक्शन करो और मेरे लिए प्रोडक्ट बना के तैयार करो, और 1,50,000 दिया आपने बिफोर डिस्पैच। इसका मतलब जैसे ही कंज्यूमर ने आपको ऑर्डर दिया आपका प्रॉफिट 1 लाख रुपए आपके पास आ गया। मतलब कि आपने पेमेंट शेड्यूल के अलावा किसी तरह से सेल परचेज में भी कोई इन्वेस्ट नहीं किया, 100% एडवांस पेमेंट आई और जैसे आपकी फाइनल पेमेंट आई आपका फाइनल प्रॉफिट भी आ गया। फाइन, रेशियो ऑफ प्रॉफिट मैंने आपको बता दिया। No investment on sale purchase, यही बात मैं आपको बता रहा था। सेल करने पे भी कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि उसने आपको थोड़ा सा अमाउंट दिया है और आपको बड़े अमाउंट पर ऑर्डर लगाना है, तो यहाँ पर आपकी इन्वेस्टमेंट सेल परचेज पर बिल्कुल भी नहीं है। जो भी ऑर्डर आएगा वो एडवांस पेमेंट के हिसाब से आएगा। उसके अलावा इंपॉर्टेंट बात, फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी। फ्रेंड्स कहते हैं ना कि हर business का एक ग्राफ होता है जो अप एंड डाउन होता रहता है, लेकिन स्टेनलेस स्टील जो है ना वो एक अपकमिंग प्रोडक्ट है। आज भी वो नया प्रोडक्ट है और आने वाले कई वर्षों तक इसमें ग्रोथ की बहुत अपार संभावनाएं हैं। इसका ग्राफ हमेशा ऊपर ही जाने वाला है। अगले 30 साल तक भी अगर आप इस इंडस्ट्री में हैं तो आपके पास फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटीज ही हैं। क्यों? क्योंकि ये जो प्रोडक्ट है वो एक एलीट क्लाइंट के लिए प्रोडक्ट होता है। उसके अलावा लेवल ऑफ कंपटीशन, क्योंकि स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन की मैन्युफैक्चरिंग का जो सेटअप है ना वो करोड़ों रुपए का सेटअप है और कंज्यूमर की डिमांड के अकॉर्डिंग जिसके पास मास प्रोडक्शन होगा, जो ज़्यादा सेल करता होगा, वही फैक्ट्री सेटअप लगा सकता है। इसका मतलब वहां पर लेवल ऑफ कंपटीशन भी बिल्कुल ना के बराबर है। और वैसे भी हमारी कंपनी में एक एरिया या एक डिस्ट्रिक्ट या एक सिटी में एक डीलर या एक फ्रेंचाइजी शोरूम ही अपॉइंट करती है। अगर एरिया बहुत बड़ा है तो वहाँ दो तीन चार डीलर हो सकते हैं, लेकिन एक्सक्लूसिव फ्रेंचाइजी स्टोर एक ही होता है। इसका मतलब आपको कंपटीशन, आपके कंपटीशन को ख़त्म करने के लिए आपको एरिया ऑफ टेरिटरी भी बहुत बड़ा दिया जाता है। साथ ही साथ फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटीज इसलिए हैं क्योंकि स्टील एक आज की जनरेशन का business है, प्रोडक्ट है और भविष्य में इसमें और बहुत सारे डेवलपमेंट होने की संभावनाएं हैं। अगर आप देखें पिछले कुछ वर्षों में आपके आस पड़ोस के जितने घर, मकान, कोठी, बंगलो, फार्म हाउस बन रहे हैं, वहाँ चीज़ें स्टेनलेस स्टील में कन्वर्ट होती जा रही हैं। गेट, ग्रिल, रेलिंग, यहाँ तक कि आपके घर के यूटेंसिल्स लगभग सभी के यहाँ स्टील के बर्तन हैं, है ना। आप गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स में देखिए, पहले लोहे के गेट ग्रिल लगते थे, रेलिंग्स लगती थी, अब वो सब स्टेनलेस स्टील में लग रहा है। आप जितनी भी लाइटिंग पोल्स देख रहे हैं सब स्टेनलेस स्टील में लग रहे हैं। आप मेट्रोज के प्रोजेक्ट देख रहे हैं, वहाँ सब कुछ स्टेनलेस स्टील में हो रहा है। मतलब स्टील एक भविष्य का प्रोडक्ट है जहाँ पर ग्रोथ पॉसिबिलिटीज बहुत बड़ी है। इसके अलावा नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि अगर आप डीलरशिप करना चाहते हैं या आप फ्रेंचाइजी करना चाहते हैं, दोनों ही केस में हमारे प्रोडक्ट का जो टिकट प्राइस है, जो प्राइस वैल्यू है, बहुत हाई है। हमारा किचन दो लाख रुपए से शुरू होता है और चालीस पचास लाख रुपए तक का हम लोग प्रोडक्ट बनाते हैं। और ये तो बात खाली किचन की है, हम लोग बनाते हैं kitchen, bathroom vanity, wardrobes, steel interior units, storage cabinets, बहुत सारी चीज़ें हम लोग बनाते हैं। तो मैंने इन शॉर्ट आपको बताया, डीलरशिप के लिए अगर आपको अप्लाई करना है या फ्रेंचाइजी के लिए आपको अप्लाई करना है तो क्या डिफरेंस है। एरिया 300 से 500 स्क्वायर फीट होना चाहिए आपके पास, चाहे वो अपना खुद का हो या रेंटेड हो, और इन्वेस्टमेंट 12 से 15 लाख रुपए। और फ्रेंचाइजी के लिए एरिया चाहिए 1200 से 1500, 1800, 2000 स्क्वायर फीट और इन्वेस्टमेंट आता है 35 से 40 लाख रुपए। Ratio of profit 45%, ratio of profit 50%। Product value starts from 2 lakh and goes up to 50 lakh रुपए। अगर आप डीलरशिप या फ्रेंचाइजी करना चाहते हैं, आप किसी भी राज्य से हों, आप अप्लाई करने के लिए हमें कॉल कर सकते हैं nine two one double zero three triple seven three पर, या आप कॉल कर सकते हैं nine two double one double four double four eight zero पर। यहाँ पर आप कॉल करें, आस्क अबाउट डीलरशिप और आस्क अबाउट फ्रेंचाइजी शोरूम। और यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर भी उसके बारे में हमसे पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स, नई बिजनेस अपॉर्चुनिटी को समझें और भविष्य में आने वाली संभावनाओं को देखते हुए एक ऐसी इंडस्ट्री में कदम रखें जहां आप अपार प्रॉफिट कमा सकते हैं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।